हेलो फैमिली, वापस आ चुके हैं हम लोग The Suicide Squad के एक और न्यू एपिसोड के साथ। तो अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को like कर देना, चैनल पे पहली बार आया हो तो चैनल को subscribe करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पे सेट कर देना और comment करके बताना कि आप लोग को वीडियो कैसा लगा। तो एपिसोड के स्टार्टिंग में दिखाते हुए जो कमांडर होता है वो जयवान से पूछता है, मिस्टर जयवान क्या तुम मुझे ये सब बता सकते हो कि जब तुम यहाँ पे चाउस में आए उसके बाद तुम्हारे साथ क्या क्या हुआ, सब कुछ मुझे डिटेल में बता सकते हो। उसके बाद जवान जो होता है उसको सब कुछ डिटेल में बता देता है। वो बोलता है अच्छा तो ऐसी बात है, तो जो भी तुमने मुझे बताया उन सबसे हिसाब से मुझे लगता है कि तुम सबसे पहले यहाँ पे आ गए और तुम्हें पता भी नहीं चला कि तुम कहाँ पे आ गए हो, चूँकि तुम चौस में आ गए थे लेकिन फिर भी तुम्हें पता नहीं था। उसके बाद तुम सबसे पहले यहाँ पे कुछ मॉन्स्टर से फाइट हुई जिसके जिसको तुमने मार के उन सबका सींग ले लिया। उसके बाद तुम्हारा उन सब यानी ग्रीन पैलेस क्लैन के मेंबर से फाइट हुआ जिसकी वजह से तुम्हें स्पेक्टर क्रिस्टल मिल गया और उसके बाद तुम इस कास्टल के अंदर आ गए। उसके बाद तुम लोग इधर उधर घूमते रहे और फिर तुम्हारी मुलाकात मतलब कि इन सब मामलों के बीच में जो भी हो उन सब के बाद तुम्हारी मुलाकात डॉक्टर से हुई और उसके बाद तुम जब डॉक्टर से मिले तो तुमने उनका जो सोल स्लैश है उसे सीखा और उसके बाद भी तुम यहाँ पे मेरे सामने हो। क्या मैंने जो जो बोला वो सब ठीक है? जयवान बोलता है हाँ ऐसी बात है। लेकिन डॉक्टर बोलता है कमांडर क्या आप सच में इस बंदे की बातों में विश्वास कर रहे हो, मतलब इस लड़के जयवान से जिससे आप अभी भी मिल रहे हो उस पर विश्वास कर रहे हो? बोलते हैं कि हाँ मैं इसकी बातों पर विश्वास कर। कमांडर होता है वो डॉक्टर से बोलता है डॉक्टर अगर आपको किसी का विश्वास चाहिए, ट्रस्ट चाहिए, तो सबसे पहले आपको उस बंदे पे भी ट्रस्ट करना होगा। बोलता है कि चलो ठीक है, अगर मैं तुमसे कुछ और क्वेश्चन पूछूं मिस्टर जयवान तो क्या आप मुझे बताओगे? बोलता है हाँ चलो ठीक है पूछ लो। वो पूछता है कि मेरे हिसाब से तुम्हारा जो बॉडी है वो अभी भी जिंदा अलाइव है, तुम मरे मर के यहाँ पे चाउस में नहीं आओ, क्या मैं सही बोल रहा हूँ? जवान उसकी ये बात सुन के शौक हो जाता है, बोलता है कि हाँ मुझे जो तुम बोल रहे हो वो सही है, क्योंकि वो मन ही मन सोच रहा होता है कि मैं जब यहाँ पे आया था, मैं यहाँ पे आया तो उससे पहले मैं मेन गेम में गया ही नहीं और मेन गेम में मैं गया नहीं उस वजह से मैं ग्रेटर लैंड में भी नहीं गया, उसकी वजह से मेरा जो स्पिरिचुअल बॉडी है वो अभी भी अपने जगह पे सही सलामत है और मेरा जो मेन बॉडी है वो कहीं ना कहीं मतलब अर्थ पे कहीं ना कहीं ज़िंदा ही होगा, इसलिए मैं ज़िंदा हूँ। बताता है हाँ ठीक है जो तुम बोल रहे हो वो सही है, क्योंकि मेरा जो बॉडी है वो अर्थ पे अभी भी ज़िंदा है, लेकिन फिर भी तुम्हें ये सब कैसे पता चला कि मैं ज़िंदा हूँ ये ना कि मरा हुआ। बोलता है कि मुझे बस ऐसे अंदाज़ा लगाया और वैसे भी तुम जब चौस में आए थे तो तुम मेन लैंड तो गए नहीं, तो हो सकता है तुम ज़िंदा ही हो गए, ये सब मैंने अंदाज़ा लगाया। लेकिन फिर भी कोई भी बंदा जो भी चाउस में आता है वो यहाँ पे आने के बाद ये नहीं बताता कि कोई ज़िंदा है या मरा हुआ, लेकिन तुम सबको बता रहे हो कि बाकी सब इंसान अलग है और मॉन्स्टर्स अलग है, बीस्ट्स अलग है। लेकिन फिर कमांडर जो होता है वो जवान से पूछता है क्या तुमको किसी ने डराया धमकाया है इसलिए तुम अपनी जो रियल आइडेंटिटी है वो किसी को भी नहीं बताते हो? बोलता है कि नहीं मैं इसके बारे में ना ही एग्री करूँगा ना ही डिनाई करूँगा, मतलब मैं इसके जवाब नहीं देना चाहता। तो वो कमांडर बोलता है इसका मतलब तुम हाँ भी कह रहे हो ना भी कर रहे हो, मुझे लगता है कि सच जो है वो कहना मुश्किल हो रहा है, लेकिन चलो ठीक है इस क्वेश्चन को हम लोग साइड करते हैं। तुम्हें ये पता है कि पिछले चार दिन से मेरे जितने भी कमांडर्स थे, जितने भी सोल्जर थे, वो लोग तुम पे नज़र रख रहे थे। बोलता है कि हाँ मुझे पता है, वो लोग सारे लोग मुझ पर नज़र रख रहे थे और वो बंदा भी तुम्हारा ही बंदा था जो कि उस दिन छत के ऊपर था जिसको पर मैंने अटैक कर दिया था। वो कमांडर बोलता अच्छा तो इसका मतलब तुम हमेशा चौकन्ना रहते थे, तुम तो काफ़ी ज़्यादा स्किलफुल हो गए, मैंने जितना तुमसे एक्सपेक्ट किया था तुम्हें देखने के बाद तुम उससे भी ज़्यादा स्किल्ड पर्सन हो। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि मैंने जो इतने मेहनत की वो सब बेकार था। साथ ही वो अपने सामने एक स्क्रीन होता है उसको खींच के बड़ा करता है और सबके सामने खोल देता है। वहाँ पे जयवान ने जो पिछले तीन चार दिनों में जो भी किया था वो सब काला चिट्ठा खुल के आ जाता है। बोलता है कि तुम्हारा जो टारगेट मतलब तुम्हारा जो रेटिंग हम लोगों ने डेंजर लेवल से किया था वो डबल एस रेटिंग है और तुम्हारा पावर लेवल इनएस्टिमेटेबल है, मतलब तुम्हारा पावर लेवल को हम लोग अभी नाप ही नहीं पाए और तुमने जो हमारा फाइनेंशियल डैमेज किया वो करीबन 380 मिलियन हॉरियन किया, मतलब उस जो चाउस में करेंसी चलता है उसका नाम हॉरियन होता है। तो बताता है तुमने 380 मिलियन हॉरियंस का हमें घाटा किया है और तुम्हें पता है कि तुम्हारे से लोगों को क्या क्या कहा जाता है। वो जो बंदा होता है बूढ़ा वो चिल्ला बोलता है क्या इसने इतना ज़्यादा घाटा कर दिया, ये तो एकदम पागल, इसे मार डालो वरना ये हमारे पूरे के पूरे चाउस को तबाह कर देगा। जाहिर बोलता है कि मैंने भी तो यही कहा था, लेकिन अगर इस बंदे के बारे में हम लोग पूछे कि इसको क्या कह सकते हैं तो इसको हम लोग ना ही एक हीरो कह सकते हैं ना ही एक विलन कह सकते हैं। वो बोलता अभी भी चिल्ला चिल्ला बोल रहा है कि मैं तुम लोग को बता रहा हूँ ना ये पागल है, ये हमारी पूरे पूरी चाउस को तबाह कर दे। लेकिन कमांडर जो होता है वो जवान से बोलता है कि मुझे पता है कि कुछ लोग तुम्हें हीरो मानेंगे और कुछ लोग तुम्हें पागल कहेंगे या फिर विलन भी कह सकते हैं। जैसे जैसे लोग से तुम मिलोगे वैसे वैसे उनकी राय बदलती रह जाएगी। लेकिन मैं मैं चूँकि एक कमांडर हूँ इस पूरे पूरे कास्टल, तो मैं तुम्हारे से लोगों को क्या कहता हूँ पता है, आप प्रोटोगनिस्ट, यानी एक जो स्टोरी होता है उसका मेन हीरो मेन विलन जो भी होता है मेन कैरेक्टर, उसको प्रोटोगनिस्ट कहा जाता है। जयवान जो होता है उसकी बात सुनने के बाद बोलता है प्रोटोगनिस्ट क्या ये कोई वेबटून है या फिर कुछ और है जो ये लोग मुझे प्रोटोगनिस्ट समझ रहे हैं। कमांडर बोलता है कि मुझे लगता है कि तुम अभी ज़्यादा फेमस नहीं हो, लेकिन तुम्हें पता है कि जो प्रोटोगनिस्ट जिसे कहा जाता है वो लोग काफ़ी ज़्यादा फेमस होते हैं, लेकिन तुम तो अभी फेमस भी नहीं हो। इसका मतलब ये है कि तुम्हारे पीछे तुम्हारे जो इन्फॉर्मेशन पर्सनल इन्फॉर्मेशन उसको छिपाने के पीछे कोई स्पेशल कारण है, स्पेशल रेस्ट्रिक्शन लगा हुआ है। और मुझे लगता है तुम्हारे पीछे जो फ्रैक्शन फैक्शन लगा हुआ है वो तुम्हारे साथ काम नहीं कर पा रहा, मतलब वो तुम्हारे पीछे है पर तुम्हें भी नहीं पता कि वो लोग तुम्हारे पीछे और ना ही उन लोगों को पता है कि तुम उन लोग के साथ हो। क्योंकि अगर ऐसा होता तो तुम्हें जो वहाँ पे गेट के पास इतना आइडेंटिफिकेशन के लिए प्रोसेस हुआ, सर्टिफिकेट के लिए जो प्रोसेस प्रॉब्लम हुआ, वो सब का सामना नहीं करना पड़ता और तुम लोग सीधे कास्टल के अंदर आ जाते। इसलिए मुझे लगता है कि तुम एक प्रोटागनिस्ट हो जिसको ये भी नहीं पता कि तुम कहाँ पे हो और तुम पूरे चाउस में बस बिना मतलब के किसी से भी डर के भाग रहे हो, लेकिन तुम्हें भी नहीं पता कि तुम किससे भाग रहे हो। और इसलिए इससे ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि तुम किसी मेजर फैक्शन से बच के भाग रहे हो या फिर कोई मेजर फैक्शन है जो कि तुम्हारे पीछे लगा हुआ। जवान उसकी बात सुनकर सोचने लगता है कि कोई फैक्शन वो भी मेरे पीछे, मुझे तो पता नहीं था कि कुछ ऐसा भी हो सकता है, पर हो सकता है मैंने जिस उस डार्क पिच पिच डार्क मोनार्च के बारे में पढ़ा था सुना था वही मेरे पीछे लगा होगा। वो बोलता है कि हो सकता है बारह में से जो एक मतलब ग्रेटर लैंड के जो बारह मोनार्क हैं उनमें से कोई एक मेरे पीछे लगा होगा और पता नहीं वो जो मोनार्क है वो कितना ज़्यादा स्ट्रांग होते होंगे, वो लोग की पावर लेवल क्या होगी, मैंने तो आज तक एक भी मोनार्क से नहीं मिला हूँ। वो जवान से पूछता है कि मैं तुम्हारी रियल आइडेंटिटी के बारे में नहीं पूछूँगा और ना ही हमें तुम्हारे ऊपर उस डैमेज का चार्ज करेंगे जो कि हमारे जोजन कास्टल के साथ तुमने किया था, यानी 380 मिलियन का, और हम लोग तुम्हें प्रोटेक्ट भी करेंगे। लेकिन जवान बोलता है क्या तुम्हारा ये गॉर्जन जो कास्टल है ये इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कि बारह मोनार्च जो कि ग्रैंड लैंड के बारह मोनार्च है उन सबका सामना कर सकता है। कमांडर जो होता है वो जवान से पूछता है क्या तुम्हारे पीछे बारह में से कोई एक मोनार्च लगा हुआ है? बोलता है कि हाँ मुझे लगता है उनमें से कोई एक होगा। उसकी बात सुनने के बाद कमांडर काफ़ी ज़्यादा खुश हो बोलता है कि ये तो काफ़ी अच्छा न्यूज़ है। मोनार्च जो है वो काफ़ी टाइम से यहाँ पे चाओस में इंटरफेस नहीं करते थे और उन ना ही उन लोग को ये करने की परमिशन थी। जवान जो होता है उससे बोलता है अच्छा ऐसी बात है तो तुम्हें मेरे उससे बदले में फेवर में क्या चाहिए, मतलब ना ही तुम मेरे ऊपर कंपनसेशन दोगे ना ही मुझे कोई डैमेज दोगे और मुझे प्रोटेक्ट भी करोगे, तो इन सब के बदले में तुम्हें क्या चाहिए? वो बोलता है कि मिस्टर जयवान मुझे आपसे काफ़ी सिंपल चीज़ चाहिए, एक सिंगल सा फेवर चाहिए कि हमारे कैस्टेलियन यानी हमारे किंग को बचाओ। फिर हमें नेक्स्ट सीन दो घंटे बाद का दिखाया जाता है, जयवान जो होता है और वो डार्क शैडो कैप्टन और बुड्ढा तीनों कहीं पे जा रहे होते हैं। वो जो कमांडर होता है कैप्टन होता है बोलता है कि चीफ, और वो जो औरत थी वो जो वेमेन थी लड़की थी वो काफ़ी जल्दी रिकवर हो रहे हैं और वो काफ़ी जल्दी ठीक भी हो जाएंगे। लेकिन फिर भी क्या तुम सच में मुझे मतलब ऐसा चाहते हो कि आप लोग को गेस्ट रूम में ना जाके सीधा सीधा ट्रेनिंग रूम में ले जाया जाए? बूढ़ा बोलता है हाँ हम लोग ने पहले ये डिसाइड करना है कि हम दोनों में से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कौन है और हमारे दोनों में से टेक्निक मतलब कि इसके स्टेप और मेरे स्लैश में से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कौन है, और इसके बाद ही हम लोग अपने गेस्ट रूम में जाके वहाँ पे आराम करेंगे। बुढ़ा तो जो होता है वो जवान से पूछता है कि वो लड़के तुमने उस तुमने बताया था कि तुमने उस मास्टर टावर को क्लियर किया है ना? जवान बोलता है हाँ मैंने क्लियर किया था, पर क्या तुम्हें उस सब चीज़ के बारे में मास्टर टावर के बारे में कुछ पता है? बोलता है कि हाँ मुझे जितना जानना चाहिए था उतना तो मुझे पता ही। साथ ही वहाँ पे वो लोग ट्रेनिंग रूम के गेट के पास पहुँच जाते हैं और वो जो डार्क शैडो कैप्टन होता है वो उन लोग को छोड़ के वहाँ पे चला जाता है और वो दोनों फिर उस रूम के अंदर आ जाते हैं। बुड्ढा बोलता है कि मैं अगर तुमने मुझे हरा दिया या फिर मुझे मा, मार डाला मतलब कि हरा ही डाला तो मैं तुम्हारे सारे के सारे क्वेश्चन का आंसर दूंगा, लेकिन मैं तुम्हें बता दूं कि ये सब करना बिल्कुल ही भी पॉसिबल नहीं है, एकदम से इम्पॉसिबल है कि तुम मुझे हरा सकोगे। साथ ही वहाँ पे फाइट स्टार्ट हो जाती है और बुड्ढा जो होता है सीधा के सीधा ज़मीन के अंदर चला जाता है। जवान ये देख के काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है कि, कि बुड्ढा कहाँ चला गया। बुड्ढा नीचे से ही आवाज़ दे रहा था, चिल्ला चिल्ला बोल रहा था कि जवान चलो फिर से ट्राई करते कि हम दोनों में से कौन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, आखिर मैं स्ट्रॉन्ग हूँ या तुम स्ट्रॉन्ग हो। जवान उसकी ये सब बातें सुन रहा था और कुछ भी नहीं बोलता। बोलता है कि मुझे लगता है रिजल्ट जो पहले से डिसाइड हो गया बुड्ढे कुसट, मैं तुम्हें हरा दूंगा। बुढ़ा नीचे से चिल्ला के बोल रहा था कि मैंने अभी तक अपना अल्टीमेट स्किल यूज नहीं किया, अगर मैं उसे यूज कर लूँगा तो तुम कभी भी जीत नहीं पाओगे, चूँकि मैं काफ़ी वक्त से खुद को होल्ड बैक कर रहा था, इसलिए मुझे लगता है कि अब तुम मेरा सामना नहीं कर पाओगे, चूँकि मैं अपना अल्टीमेट स्किल यूज करने वाला हूँ। तैयार हो जाओ लड़के, अब तुम्हें मैं मार डालूंगा। जवान ये सोच रहा होता है कि ये जो बुढ़ा ये काफ़ी देर से एक ही लाइन को रिपीट कर करके क्यों बोल रहा है, आखिर ये मुझसे कहना क्या चाहता है। बुढ़ा नीचे से ही उस जवान को गाली देना स्टार्ट कर देता है, बोलता है कि तुम कितने साल के, तुम्हारी उम्र क्या है, क्या तुम्हें पहले ये बताओगे? बोलता है कि बुढ़े खुसट मेरा उम्र जो है वो साठ साल या साठ से कुछ प्लस ही होगा। बुढ़ा बोलता है कि मेरी उम्र हज़ार साल है, क्या तुम्हें ये सब पता था? और तुम बस साठ साल से स्टैबिंग कर रहे हो और तुम चाहते हो कि तुम मुझे हरा दोगे, जो कि एक हज़ार साल से स्लैशिंग कर रहा है, एक हज़ार साल से स्लैश लगा रहा है, कट लगा रहा है, क्या तुम मुझे ऐसे ही हरा दोगे?
जवान जो होता है बुढ़े से पूछता है क्या तुम सच में एक हज़ार साल से स्लैशिंग कर रहे हो? बोलता है कि हाँ ऐसी बात है, क्या तुम्हें मेरी बात मजाक लग रही है? जवान बोलता है ऐसी बात नहीं, पर जब भी तुम स्लैश लगाते हो तो मुझे लगता है कि तुम मेरे सामने बस दस साल के हो, यानी कि दस साल से स्लैशिंग कर रहे हो। लेकिन बुढ़ा उसकी ये सब बातें सुन सुन के वहाँ से फिर फाइनली उस गड्ढे में से बाहर आ जाता है और वहाँ पे एक जोरदार धमाका होता है। मतलब जब बुढ़ा वहाँ से फाइनली जब पूरी तरह निकल जाता है, वहाँ पे एक जोरदार धमाका होता है और वो साथ ही जवान को गाली देते हुए हवा में उड़ जाता है और जवान के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ जाता है अपनी स्पेशल sword को लेके और बोलता है कि चलो देखते हैं क्या तुम इसके बाद मेरे जो ये अटैक है इसको सह सकते हो, इसको खा सकते हो, तो खा के दिखाओ। साथ ही वो जो अपना sword होता है उसको लेके आगे की तरफ बढ़ता है और उसके sword से अपनी स्पिरिचुअल पावर से बहुत बड़ा टाइगर बन जाता है उसके sword के साथ। साथ ही वो जवान के ऊपर अटैक करने के लिए स्लैश लगाने के लिए आगे बढ़ता है। जवान भी अपनी जो sword होती है उसको लेके उस बुड्ढे के ऊपर स्टैबिंग करने के लिए आगे बढ़ जाता है। दोनों एक दूसरे से टकराने वाले होते हैं और एक जोरदार धमाका होने वाला होता है। और इसी साथ जो हमारा एपिसोड होता है इस एपिसोड को यहीं पे ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट एपिसोड में हम लोग देखेंगे दोनों की फाइट जो कि काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। तो अगर आप लोग को नेक्स्ट एपिसोड में उन लोग की फाइट देखनी है तो वीडियो में 200 लाइक्स कंप्लीट करवा देना। तो अगर आप लोग चैनल पर न्यू हो तो चैनल को भी subscribe करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पे सेट कर दो और like एम 200 लाइक्स कंप्लीट करा दो नेक्स्ट पार्ट के जोरदार फाइट के लिए। तो अगर आप लोग ने like एम कंप्लीट करा दिया तो फाइट अच्छा होगा और like एम कंप्लीट नहीं होगा तो फाइट नॉर्मल होगा। उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ रहे होंगे। तो अगर आप लोग को एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा तो वीडियो को like कर देना, चैनल पर पहली बार आया हो तो चैनल को subscribe कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, stay happy, spread love.